नमस्कार, pain Healer AVIJIT channel की और एक नया वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खजूर खाने के फायदे के बारे में। सुपर फूड खाया जाने वाला खजूर सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये शरीर से जुड़ी बहुत सी समस्याओं को दूर करता है। इसमें dietary fibre, vitamin D, iron, protein, natural sugar, potassium मौजूद होता है, जो शारीरिक बीमारियों को ख़त्म करता है और एक हेल्दी स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। तो चलिए जानते हैं एक एक करके खजूर खाने के फायदे के बारे में। नंबर वन, हृदय स्वास्थ्य में सुधार करता है खजूर। हृदय हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, इसलिए इसके स्वास्थ्य पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। हृदय को बेहतर रखने के लिए आप दिन भर में मुट्ठी भर खजूर खा सकते हैं। खजूर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण आर्टरी सेल से कोलेस्ट्रॉल को हटाने में मदद करता है। धमनी या आर्टरी से सख्त होने का इसमें प्लाक भरने की अवस्था यानी एरिथ्रोक्लोरोसिस को भी इससे रोका जा सकते हैं। वजन बढ़ाने में बढ़ाने से भी हृदय संबंधी रोग हो सकते हैं। ऐसे में खजूर का नियमित सेवन आपके वजन को नियंत्रण में रख सकते हैं, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। जब वजन नियंत्रण रहता है तो आप कई तरह की बीमारी से बच सकते हैं। नंबर टू, हड्डियों को मजबूत रखता है खजूर। खजूर मैग्नीशियम, सेलेनियम, कॉपर और मैंगनीज का अच्छा स्रोत है। ये सभी पोषक तत्व हड्डियों को मजबूत करने के साथ ही इनसे जुड़ी परेशानियों को भी दूर करने में मदद करता है। इसके अलावा खजूर विटामिन के से भी भरपूर होता है, जो खून को गाढ़ा करने और हड्डियों को मेटाबोलाइज करने में मदद करता है। खजूर में बोरान भी होता है। ये एक ऐसा खनिज है जो हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। नंबर थ्री, खजूर रक्तचाप नियंत्रित करने में सहायक। खजूर रक्तचाप के स्तर को नियंत्रण करने में मदद करता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम और मिनरल्स भरपूर होता है। करीब 24 ग्राम मेडजूल खजूर में लगभग एक सौ सड़सठ मिलीग्राम पोटेशियम होता है, जो अन्य फलों की तुलना में काफ़ी अधिक है। शरीर में पोटेशियम की सही मात्रा बनी रहने से गुर्दे की पथरी से भी बचा जा सकते हैं। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की एक रिपोर्ट के मुताबिक उच्च रक्तचाप को नियंत्रण करने के लिए अपने आहार में dates को भी शामिल करना चाहिए। खजूर में पाए जाने वाले पोटेशियम, मैग्नीशियम और फाइबर की वजह से इसका इस्तेमाल रोजाना किया जा सकता है। खजूर में मौजूद मैग्नीशियम आपके हृदय और रक्तवाहिकाओं को रक्तवाहिका की मांसपेशियों को भी आराम देता है। नंबर फोर, शरीर में ऊर्जा बढ़ाने वाला है खजूर। स्वाद और प्राकृतिक प्राकृतिक गुणों से भरपूर खजूर आपको ऊर्जा भी देता है। खजूर के रोजाना सेवन से इसके सहायक पोषक तत्व आपको दिन भर थकान महसूस नहीं होने देते।
खजूर खाने से दिन भर शरीर में ऊर्जा का संचार इसमें मौजूद पोषक तत्व फ्रुक्टोज और ग्लूकोज की वजह से होता है। नंबर फाइव, सूजन कम करने में मदद करता है खजूर। खजूर के फायदे अनेक हैं, इसमें दर्द और सूजन से लड़ने वाला तत्व भी शामिल होता है। जैसे कि वीडियो के पहले ही बताया, खजूर में मैग्नीशियम पर्याप्त मात्रा में होता है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपके आहार में मैग्नीशियम कम होगा तो आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली सूजन से ठीक तरह से लड़ नहीं पाएगा। नंबर सिक्स, यौन स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद है खजूर। खजूर को यौन स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि खजूर में पाए जाने वाले प्रोटीन में तेईस तरह की एमिनो एसिड पाए जाते हैं, जो यौन स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। यह ध्यान यह ध्यान देने वाली बात यह है कि यौन स्वास्थ्य ठीक करने में केवल प्राकृतिक तरीके से मिलने वाले एमिनो एसिड ही मदद करता है। एक भारतीय अध्ययन के अनुसार खजूर का पराग भी यौन स्वास्थ्य बनाए रखने में मदद करता है। ऐसे प्रजनन क्षमता बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। खजूर के पराग का उपयोग यौन संबंधी समस्या दूर करने के लिए दवाओं में भी इस्तेमाल किया जाता है। नंबर सेवन, स्वास्थ्य गर्भावस्था। लोगों के जहन में अक्सर ये सवाल उठता है कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान खजूर का सेवन किया जा सकता है। हम आपको रिसर्च के आधार पर बता रहे हैं कि खजूर माँ और बच्चे के लिए सुरक्षित और फायदेमंद है। खजूर में मौजूद फ्रुक्टोज शर्करा शरीर में ब्लड शुगर के स्तर में बदलाव किए बिना ही ऊर्जा देता है। गर्भावस्था के दौरान महिला को अतिरिक्त 300 कैलोरी की जरूरत होता है, जिससे खजूर पूरी करती है। वही खजूर में मौजूद फाइबर गर्भावस्था के दौरान बवासीर की कम करने में काम करता है। हालांकि गर्भावस्था एक नाजुक समय होता है, इसलिए खजूर का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना ना भूले। नंबर एट, प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत करता है खजूर। पौष्टिक आहार ही आपके शरीर और प्रतिरक्षा प्रणाली मतलब इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाए रखने में मदद करता है। इसलिए खाने में प्रोटीन, आयरन और अन्य विटामिन की मात्रा जरूरी है। प्रोटीन मांसपेशियों को मजबूत देने के साथ ही प्रतिरक्षा प्रणाली को भी प्रबल बनाता है। ऐसे में खजूर का सेवन करना काफ़ी लाभदायक माना जाता है। खजूर में एंटीबैक्टीरियल गुण भी पाया जाता है, जो कोई तरह की बीमारी से हमारे शरीर को बचाता है। इसमें कैंसर जैसी प्राणघातक बीमारी से लड़ने और इससे शरीर के बचाने की क्षमता होता है। नंबर नाइन, कब्ज या कॉन्स्टिपेशन। खजूर कब्ज के इलाज में काफ़ी सहायक है। इसमें गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल संक्रमण को भी संतुलन रखने के गुण होता है। फाइबर की कमी से कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो सकती है।
कॉन्स्टिपेशन के दौरान हमारे शरीर में मिनरल्स के स्तर में आए असंतुलन को ठीक करने में खजूर कारगर है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। रोजाना करीब 35 ग्राम फाइबर खाने से आपका मल नरम होता है और पाचन क्रिया में कोई बाधा नहीं आता है। वही खजूर में मौजूद फाइबर से पेट संबंधी कैंसर को रोकने का भी मदद मिलता है। नंबर टेन, कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित करता है खजूर। खजूर खाने से कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रित रहता है। अगर एक स्वस्थ व्यक्ति खजूर का रोजाना सेवन करता है तो कोलेस्ट्रॉल के स्तर और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पर भी प्रभावी रूप से असर पड़ता है। खजूर में पोटेशियम की मात्रा अधिक होता है, जो हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को घटाने में मदद करता है। नंबर इलेवन, मस्तिष्क स्वास्थ्य। दिमाग को स्ट्रेस और सूजन से बचाने में खजूर काफ़ी कारगर है। इसका नियमित सेवन आपको न्यूरो डिजेनरेटिव बीमारियों से बचाना बचा सकता है। न्यूरो डिजेनरेटिव रोग दिमाग संबंधी उन बीमारियों को कहा जाता है जिसमें मस्तिष्क का नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है। खजूर स्थिति को बढ़ाने में मदद करता है। एक अध्ययन के मुताबिक खजूर में अल्जाइमर मतलब धीरे धीरे घटती स्मरण शक्ति को प्रभाव को कम करने में मदद करता है। Number twelve, colon cancer. Colon यानी पेट का कैंसर प्राणघातक हो सकता है। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार खजूर में पाए जाने वाले तत्व कोलोन कैंसर को रोकने में मदद करता है। खजूर में मिलने वाला पॉलीफेनॉल्स कैंसर से बचाव कर सकते हैं। इसके अलावा खजूर में मिलने वाला फाइबर भी पेट के कैंसर से लड़ने और कब्ज दूर करने में सहायक होता है। नंबर थर्टीन, वजन बढ़ाने में सहायक है खजूर। अगर आप काफ़ी पतले हैं तो खजूर का रोजाना सेवन करके आप अपना वजन बढ़ा सकते हैं। नंबर फोर्टीन, नाइट ब्लाइंडनेस। रात को अंधेपन का प्रमुख कारण विटामिन ए की कमी है। खजूर में विटामिन ए भरपूर मात्रा में मिलता है। खजूर को नाइट ब्लाइंडनेस को दूर करने के लिए भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। नंबर फिफ्टीन, बवासीर से बचाव। कब्ज की समस्या होने पर बवासीर हो सकते हैं। खजूर में पर्याप्त तो फाइबर होता है, इसलिए इसके सेवन से बवासीर की समस्या को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। नंबर सोलह, मांसपेशियों का विकास। खजूर को हाई कार्बोहाइड्रेट फल माना गया है, जिस कारण ये मांसपेशियों के विकास में मदद कर सकता है। खजूर में काफ़ी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो मांसपेशियों के विकास में काफ़ी सहायक है।
नंबर सत्रह, खजूर पेट की चर्बी कम करने में सहायक। जी हाँ, खजूर खाने के फ़ायदा में पेट की चर्बी कम करना भी शामिल है। अगर आप मोटापा से परेशान हैं तो खजूर को अपनी दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं। खजूर फाइबर से भरपूर होता है और फाइबर की आहार में शामिल करने से भूख कम लगती है और बार-बार कुछ खाने का भी इच्छा नहीं करते हैं। खजूर स्वाद में मीठा होता है और आप इसका सेवन आसानी से कर सकते हैं। नंबर अठारह, एनीमिया। शरीर में आयरन की कमी से एनीमिया होता है। इस घातक समस्या से बचने के लिए आप नियमित रूप से खजूर का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आयरन की मात्रा ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए खजूर को एनीमिया के शिकायत दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर उन्नीस, आंतों के विकार का इलाज। खजूर के फायदे यकीनन कई है, खासकर इसमें मौजूद फाइबर हमारी आंतों और पाचन तंत्र पर काफ़ी सकारात्मक प्रभाव डालते हैं। इसमें मौजूद फाइबर और पॉलीफेनॉल्स आंतों में फैलने वाले बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और आंतों को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। खजूर का सेवन से कोलोन कैंसर से बचा जा सकता है। नंबर बीस, खजूर त्वचा स्वास्थ्य के लिए कारगर। खजूर में विटामिन सी और डी काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, इसलिए ये त्वचा को स्वस्थ बढ़ाने बनाए रखने में मदद करता है। खजूर एंटी एजिंग तत्वों से भरपूर होता है। खजूर के बीज के अर्क में फाइटोहार्मोन्स होता है जो एंटी एजिंग की तरह काम करता है। ये अर्क झुर्रियाँ से निजात दिलाने का काम करता है। नंबर इक्कीस, खजूर बालों की सेहत के लिए भी फायदेमंद है। बालों के लिए भी खजूर काफ़ी फायदेमंद है। आयरन से भरपूर होने के कारण खजूर स्कल्प में रक्त संचालन को बढ़ावा दे सकता है, जिससे बालों के विकास में मदद मिलती है। साथ ही इसमें मौजूद विटामिन ई भी आपको बालों के ग्रोथ के लिए काफ़ी सहायक हो सकता है। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें और अगर चैनल में आप नए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ आज वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।